Valence shell electron pair repulsion theory, ये थ्योरी सबसे पहले 1940 में सिडविक और पोवेल ने डिस्क्राइब की थी। फर्दर 1957 में इसे नाइहॉल्म एंड गिलेस्पी ने इसको इम्प्रूवमेंट दी। इस थ्योरी के अकॉर्डिंग एक सेंटर एटम होता है जो कि अपने सराउंड दूसरे एटम से लिंक करता है और कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है। कोवेलेंट बॉन्ड जो कि इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से बनते हैं। एक सेंटर एटम होता है, उसके सराउंड वो शेयरिंग पेयर्स बनाता है इलेक्ट्रॉन्स के थ्रू। तो जो स्टेबिलिटी होती है इस टाइम में किसी भी मॉलिक्यूल की, वो डिपेंड करती है उसकी एनर्जी पे कि मिनिमम वो क्या होनी चाहिए, मिनिमम एनर्जी होनी चाहिए। अगर इलेक्ट्रॉन पेयर सेंटर एटम के पास पास हैं तो जब वो पास होते हैं तो वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, जिसकी वजह से जो एनर्जी है मॉलिक्यूल की वो इंक्रीज करती है। लेकिन अगर इलेक्ट्रॉन पेयर सेंटर से थोड़ा दूर होंगे तो रिपल्शन जो होती है वो कम हो जाती है, तो एनर्जी होती है मॉलिक्यूल की वो लो हो जाती है। तो जो इलेक्ट्रॉन पेयर होंगे इसमें एक सराउंड एटम, एक सेंटर एटम होगा और दूसरे होते हैं जो उसके सराउंड होते हैं, जो पेयर बनाते हैं उससे, जो उसके लिंकिंग एटम जो उसके साथ जुड़ते हैं। जो सेंटर एटम के साथ जो लिंक एटम होंगे वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे। वो ये डिपेंड करेगा कि वो कितने पास हैं और कितने दूर हैं। तो एक टाइम ऐसा आता है जब फर्दर रिपल्शन नहीं होती उनके बीच में, उस टाइम पे मॉलिक्यूल मिनिमम एनर्जी और मैक्सिमम स्टेबिलिटी में आ जाता है। अब इसमें जो बेसिक एजम्पशन जो होती हैं valence shell electron pair repulsion theory की, वो क्या क्या है। सबसे पहले है कि जो शेप होती है किसी भी इलेक्ट्रॉन की, अगर दो, दो एटम्स की बात करें, अगर जुड़े हुए हैं सेंटर एटम के साथ, सिर्फ दो हमारे पास एटम्स हैं जो लिंक, लिंक कर रहे हैं, तो उस टाइम पे लीनियर शेप होती है। अगर मॉलिक्यूल में तीन या तीन से ज़्यादा एटम हैं तो एक सेंटर एक सेंटर के साथ जुड़े होंगे और दूसरों को एक तो सेंटर एटम होता है और जो जुड़े हुए होते हैं उन्हें लिंक्ड एटम बोलते हैं, जो कि लिंक, लिंक करते हैं सेंटर के साथ। दूसरा हो, नेक्स्ट है कि जो सेंटर एटम होगा वो लिंक करेगा एटम्स के साथ। तो दो तरह की ज्योमेट्री होती है, एक जो शेप ऑफ मॉलिक्यूल होती है वो सिमेट्रिकल होती है और रेगुलर ज्योमेट्री होती है। इसमें एक तो शेप होती है ज्योमेट्रिकल शेप इनमें बनती है जो कि अलग-अलग शेप्स होती हैं, जिसे रेगुलर ज्योमेट्री बोलते हैं।
इसमें सेंटर एटम लिंक करते हैं अलग अलग एटम्स में, यानी कि लोन पेयर लोन पेयर आपस में जुड़ सकते हैं। लोन पेयर जो जो किसी के साथ कंबाइन नहीं हुए हुए हैं, लोन पेयर लोन पेयर और लोन पेयर और बॉन्ड पेयर जुड़ सकते हैं और बॉन्ड पेयर और बॉन्ड पेयर जुड़ सकते हैं। तो इसमें क्या होता है कि जो ऑर्डर है रिपल्शन का, लोन पेयर लोन पेयर की रिपल्शन सबसे ज्यादा होती है, जबकि लोन पेयर बॉन्ड पेयर की रिपल्शन थोड़ी कम होती है और बॉन्ड पेयर और बॉन्ड पेयर की रिपल्शन बहुत ज्यादा कम होती है। और इनकी एग्जैक्ट शेप होती है। ये जो शेप होती है ये डिपेंड करती है कि कितने number of electron pair present हैं सेंटर के सराउंड। तो अलग-अलग शेप्स इसमें होंगी। फर्स्ट शेप है कि हमारे पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मान लीजिए टू हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर हैं, जो पेयर मतलब दो पेयर हैं इलेक्ट्रॉन्स के, दो हैं। अब इसकी ज्योमेट्री क्या होगी, एक सेंटर एटम होगा जिसके साथ दो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जुड़े होंगे, तो ये एक लीनियर शेप होती है, इस शेप को लीनियर शेप बोलते हैं। अब इसमें बॉन्ड पेयर और लोन पेयर कितने हैं, इसमें यहाँ पे देखिए ये दो बॉन्ड पेयर हैं और लोन पेयर जीरो है, यानी कोई भी लोन पेयर नहीं है। यानी लोन पेयर मतलब वो पेयर जिसने किसी के साथ शेयरिंग की ही नहीं, लोन पेयर कोई भी नहीं है। तो इसकी जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होगा वो होगा A B two, A B two, A centre atom, B bond pair, A centre है, बी बॉन्ड पेयर है और जो कि टू है। और इसकी शेप क्या होगी, ए सेंटर में, बी बी साइड में, यानी जो कि साइड में जुड़े हुए हैं, कोई भी एटम हो सकता है, लीनियर शेप होगी। इसका एग्जांपल है C O two carbon dioxide, B F two, B E C L two, H G C L two. Next है कि अगर total number of electron pair three हो जाए तो ज्योमेट्री कुछ इस तरह की होगी, एक सेंटर और तीन उसके साइड में जुड़े हुए हैं। इसको ट्रायंगल बोलेंगे, ट्रायंगल प्लेनर। अब इसमें बॉन्ड पेयर कितने हैं, थ्री बॉन्ड पेयर हैं, लोन पेयर कोई भी नहीं है, जीरो है, मान लीजिए, माना है हमने ये। तो इसका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होगा ए सेंटर और B three bond pair three, तो शेप क्या होगी ये, जो कि ट्रायंगल की ही होगी, ए सेंटर में, बी सराउंड में, थ्री बी सराउंड में। एग्जाम्पल है A L C L three, B F three, ये इसके एग्जाम्पल्स हैं। अब इसी में ही same three pairs of electrons हैं हमारे पास, और जिसमें से हम, मैं कह रही हूँ कि हमारे पास दो बॉन्ड पेयर है जबकि एक लोन पेयर है, यानी कि ए और बी आपस में यहाँ पे बॉन्ड बनाया हुआ है, लेकिन ए का इस पेयर के साथ कोई बॉन्ड नहीं है, ये लोन पेयर है, लोन पेयर जिसका कोई बॉन्ड नहीं होता, और बॉन्ड पेयर जो सेंटर के साथ जुड़े हुए, बॉन्ड से जुड़े हुए होते हैं, तो इसका कोई बॉन्ड नहीं है, तो ये लोन पेयर है। तो दो बॉन्ड पेयर हो गए, एक लोन पेयर हो गया। तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या हो गया, ए बी टू एल, एक ही एल, लोन पेयर एक ही है। इसका एग्जांपल है S O two, N O two, O three, S N C L two. Next pair of electron four हो जाते हैं। जब पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन फोर हो जाते हैं तो इसको हम बोलते हैं टेट्राहेड्रल शेप। ए सेंटर है, इसमें हमारे पास मान लीजिए बॉन्ड पेयर चार, यानी चारों बॉन्ड पेयर हैं और लोन पेयर जीरो है, तो ए बी फोर ये है इसकी शेप टेट्राहेड्रल की। एग्जाम्पल है C H four, S I F four, N H four positive. अब दूसरी कंडीशन, बॉन्ड मान लीजिए बॉन्ड पेयर तो तीन है, लोन पेयर एक है, यानी तीन तो बॉन्ड बन रहे हैं, एक लोन पेयर है, तो ए सेंटर बी थ्री और एल एक लोन पेयर है, तो एन एच थ्री इसका एग्जाम्पल है। और ये जो शेप है ये टेट्राहेड्रल शेप नहीं होगी, ये होगी ट्राइगोनल पिरामिडल शेप। अब इसी में ही देखते हैं कि मान लीजिए आपके पास दो बॉन्ड पेयर हैं, दो लोन पेयर हैं, ये दो बॉन्ड पेयर हैं, ये दो लोन पेयर हैं, क्योंकि ये शेप कोई भी हो सकती है, जरूरी नहीं ये होगी, ये भी हो सकती है, ये भी हो सकती है। तो A bond pair B two L two molecular formula H two O इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट, अगर हम total number of electron pair five हैं तो ये इसकी शेप है वन टू थ्री फोर फाइव, इसे ट्राइगोनल बाइपिरामिडल बोलेंगे। बॉन्ड पेयर मान लीजिए फाइव है, लोन पेयर जीरो है, यानी कि ए बी फाइव शेप ये रहेगी, फाइव भी आपस में यहाँ पे कनेक्टेड है सेंटर के साथ। P C L five example है, P F five, S B C L five, A S F five, ये सब इसके एग्जाम्पल हैं। अगर बॉन्ड पेयर फोर हो जाए और लोन पेयर वन हो जाए, ये लोन पेयर है और चार बॉन्ड पेयर है, तो A B four L S F four इसका एग्जाम्पल है। अगर बॉन्ड पेयर थ्री हो जाए, फोर की बजाय थ्री हो जाए और लोन पेयर टू हो जाए, दो लोन पेयर हो गए, थ्री बॉन्ड पेयर हो गई, तो A B three L two, तो इसका एग्जाम्पल है सी एल एफ थ्री। अब मान लीजिए इसी में ही बॉन्ड पेयर थ्री की जगह टू हो गए, थ्री की जगह क्या हो गए, टू हो गए, एक ये रहा एक ये रहा, और लोन पेयर हमारे पास यहाँ पे थ्री हो गए, तब क्या शेप होगी, A B two A B two L three, ये इसकी शेप होगी, यानी एक्स ई एफ टू। ये जो शेप है जिसमें दो लोन पेयर हैं, ये वाली शेप, इसको हम बोलेंगे टी शेप्ड और इसको बोलेंगे लीनियर शेप।
नेक्स्ट, अगर total number of electron pair six हो जाए, one two three four five six, इसको ऑक्टाहेड्रल बोलेंगे। सिक्स बॉन्ड पेयर है, जीरो लोन पेयर है, यानी कि ए लोन पेयर कितने हैं, जीरो, सबने बॉन्ड बनाए हैं, B six, A B six. Example S F six. Bond pair five कर दो, लोन पेयर एक कर दो, बॉन्ड पेयर फाइव कर दिए, one two three four five, lone pair एक कर दिया, यानी A B five L C L F five इसका एग्जाम्पल है। ये जो शेप है, ये वाली शेप तो ऑक्टाहेड्रल शेप है, इस शेप को बोलेंगे स्क्वायर पिरामिडल शेप। अब बॉन्ड पेयर और कम कर दो, फाइव की जगह फोर कर दो और लोन पेयर फाइव की जगह फोर कर दिए, लोन पेयर टू कर दिए, दो लोन पेयर और ये बॉन्ड पेयर, यानी A B four L two X E F four. और ये जो शेप होगी इसको स्क्वायर प्लेनर बोलेंगे। तो इस तरह से हम इनकी शेप्स को डिफाइन करते हैं, मॉलिक्यूलर फॉर्मूलाज को डिफाइन करते हैं। Thank you.
Thank you for watching this video. और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.